हेलो फ्रेंड्स, मैं सुमित आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं KTECK TUTORIALS में। दोस्तों आ, मैं बहुत टाइम बाद video लेकर आ रहा हूं। एक्चुअली मेरे साथ थोड़ी सी सिचुएशंस ऐसी थी कि मैं आ, कुछ काम नहीं कर पा रहा था और मेरे पास और भी दूसरे काम आ गए थे, इस वजह से मैं वीडियोस नहीं बना पा रहा था। आज से मैं रेगुलर आपको video देने की कोशिश करूँगा और CorelDRAW की अभी नेक्स्ट video मैं लेकर आया हूँ। CorelDRAW में दोस्तों हमने लास्ट टाइम देखा था कि हम कैसे जन्माष्टमी पे पोस्टर बना सकते हैं। दोस्तों आज मेरी कुछ व्यूअर्स की डिमांड्स आई है जिसकी वजह से मुझे ये video भी बनानी होगी, क्योंकि ये video बहुत काम की है, तो पूरी video ध्यान से देखिए। आज का टॉपिक दोस्तों ये है कि हम किस तरह से CorelDRAW में External Files को Import कर सकते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि हमारे पास कुछ External Files होती हैं जो हम किसी और सॉफ्टवेयर से बना सकते हैं, जैसे फ़ोटोशॉप हो गया या फिर इनडिज़ाइन वगैरह हो गया है। तो उसके लिए क्या होता है कि हमें कुछ कैटलॉग्स वगैरह के अगर डिज़ाइन मान लो हमने बनाए हैं, जैसे ये हमारे पास एक फ़ाइल है, कुछ ये सैम्पल्स मैंने बनाए हैं इनडिज़ाइन में, ये PDF file है। इसमें देखिए दोस्तों यहाँ पे 36 पेजेस की फ़ाइल है और ये 36 पेजेस फेसिंग पेजेस हैं हमारे, जो एक दूसरे के जैसे बुक्स में होते हैं आमने सामने उस तरीके से बने हुए हैं। मैं चाहता हूँ कि ये 36 पेजेस जो हैं वो CorelDRAW में Import हो जाएं और वहाँ पे एडिटिंग हम कर सकें इनकी। तो मैंने ये PDF file कुछ बना के रखी हुई है। इस PDF file को मैं कोरल में Import कर देना चाहता हूँ। तो उसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पे अपना CorelDRAW ओपन करता हूँ। यहाँ पे मैंने कस्टमली एक साइज़ ले रखा है 10 बाई 12 का। आप कोई सा भी साइज़ ले सकते हैं, बट जब हम उस फाइल को Import करेंगे तो उस फाइल के अकॉर्डिंग हमें चेंज करना होगा फाइल का साइज़। तो हम देखते हैं कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले मैं नज डिस्टेंस 0.1 कर लेता हूं, ताकि अगर मुझे कोई भी ऑब्जेक्ट शिफ्ट करना हो तो मैं आसानी से जल्द से जल्द कर सकूं। अदरवाइज़ क्या होगा कि मैं 0.01 पे होता तो बहुत टाइम लग जाता। अब यहाँ पे मैं सबसे पहले एक काम करता हूँ कि हमारे वर्किंग पेज को मैं जूम कर लेता हूँ और इसको मैं करने के लिए रेक्टेंगल टूल पे डबल क्लिक करके F4 press करूँगा। तो F4 press करके ये फिट इन विंडो हो जाएगा। अब मैं यहाँ पे इसको डिलीट कर देता हूँ, इस स्क्वायर को मैं प्रीवियस TUTORIALS में भी आपको बता चुका हूँ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे मैं कंट्रोल प्लस आई प्रेस करूँगा। उससे पहले मैं ये PDF file बंद कर देता हूँ और कंट्रोल प्लस आई प्रेस करूँगा, जो हमारी Import फाइल की शॉर्टकट की है। अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे भी एक Import का ऑप्शन हमारे पास होता है स्टैंडर्ड टूल बार में, जो ये आई थिंक होता है। मैं पुराने वर्जन में कर रहा हूँ इसलिए।
यहाँ पे ये वाला Import का ऑप्शन होता है, कंट्रोल प्लस आई इसकी शॉर्टकट की होती है। आप दोस्तों यहाँ से फाइल में भी जाकर Import कर सकते हैं। यहाँ पे आप Import की कमांड यूज़ कर सकते हैं, कंट्रोल प्लस आई, तो मैं इसको प्रेस कर देता हूँ। अब यहाँ पे दोस्तों मैंने जिस फोल्डर में रखा हुआ है वहाँ पे जाके मैं उस फाइल को ले लेता हूँ। कैटलॉग सैम्पल टू मेरी फ़ाइल थी, इसको मैं Import कर लेता हूँ। यहाँ पे जब मैं Import करूँगा तो यहाँ पे एक Import PDF का ऑप्शन आएगा जिसमें आपको सबसे पहले पूछेगा Import टेक्स्ट एज। उस फाइल में जितना भी टेक्स्ट होगा वो एज इट इज़ लेना है या फिर आपको curve करके लेना है ताकि आप उसमें कोई चेंजेस ना कर सको, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों। अब यहाँ पे मैं टेक्स्ट की फ़ाइल ले रहा हूँ ताकि मैं टेक्स्ट को एडिट भी कर सकूँ वहाँ पे। और नेक्स्ट ऑप्शन हमारा आता है पेज सिलेक्शन। पेज सिलेक्शन का ऐसा है दोस्तों कि वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि 36 पेजेस होते हैं, उस फाइल में 36 पेज थे, तो वहाँ पे आप एक साथ 36 पेज ले, ले लेना चाहते हो या फिर आप यहाँ पे जितना आप चाहें उतने पेज सेलेक्ट करके ले सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे सेलेक्ट पेज पे जा रहा हूँ और मैं यहाँ से अभी उस फाइल में से 10 पेजेस को सेलेक्ट करके Import कर देना चाहता हूँ। और यहाँ पे हमें एक ये ऑप्शन चेक रखना होगा, import comments and place on a separate layer, यानी ये सेपरेट लेयर्स पे हर एक पेज को लेगा। और सेकंड ऑप्शन हमें कोई भी चेंज नहीं करना है, कोई भी ऑब्जेक्ट इनटू सिंबल में चेंज नहीं करना है, तो मैं इसको चेक करके नहीं रखूँगा। अब ओके मैं प्रेस करता हूँ। जैसे ही मैं ओके प्रेस करूँगा यहाँ पे कुछ मेरे पास ऑप्शन आ जाएगा कि जो उस फाइल में फ़ॉन्ट्स यूज़ किए गए हैं वो CorelDRAW में मिसिंग फ़ॉन्ट्स हैं, तो उसके पास सब्सटीट्यूट फॉर्म फ़ॉन्ट्स होते हैं कि आप एरियल नॉर्मल में यूज़ कर सकते हैं। मैं इसको अभी ओके कर देता हूँ, फ़ॉन्ट्स के लिए आगे मैं क्लासेस दूंगा। अब यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ। जैसे ही मैं ओके करूँगा ये थोड़ी सी प्रोसेसिंग लेगा उन टेन पेजेस को Import करने के लिए। देखिए दोस्तों, Import करने के लिए हमारा तैयार है CorelDRAW, लेकिन एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे आप ये चीज़ देख रहे हो कि इसमें जो पेजेस की विड्थ और हाइट है वो एग्जैक्टली दे रखी है। उसके बेस पे मैंने यहाँ पर टेन बाय ट्वेल्व का स्पेस लिया था। आपको ये ध्यान रखना है कि विड्थ और हाइट पेजेस की जितनी होगी उतनी उसके हिसाब से एक या दो इंच का आप मार्जिन लेके चलते हो, ताकि आपकी प्रिंटिंग जो है वो बुक्स की या कैटलॉग्स की या फिर फ्लायर्स वगैरह की जो भी आप प्रिंटिंग कर रहे हैं वो एकदम पेजेस के सेंटर में आए। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले यही काम करता हूँ कि इसको दो तरीके से मैं Import कर सकता हूँ, या तो मैं एंटर प्रेस कर दूँ या फिर कीबोर्ड में हमारा सबसे लंबा बटन स्पेस बार का होता है, हम स्पेस बार को भी प्रेस कर सकते हैं ताकि हमारे जो फाइल के पेजेस हैं वो इस बैकग्राउंड पे जो हमारे फाइल का मेन पेज है उसके सेंटर में आएगा। तो मैं यहाँ से स्पेस बार प्रेस कर देता हूँ और जैसे ही मैं स्पेस बार प्रेस करूँगा ये कुछ प्रोसेसिंग लेके उन पेजेस को Import कर देगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे कुछ वो पेजेस Import हो गए हैं और यहाँ पे सेपरेट लेयर्स का मतलब ये था कि हम अलग-अलग पेजेस पे अलग-अलग उस फाइल के एक-एक पेज को अलग-अलग पेजेस पे Import कर सकते हैं। तो ये इसने 10 पेजेस हमारे पास Import करके दे दिए हैं। इसी तरह दोस्तों आप और भी पेजेस Import कर सकते हैं और यहाँ पे आप इकट्ठे जो 36 पेजेस थी वो भी Import कर सकते हैं। तो दोस्तों ये आ, मैं आपको बताना चाह रहा था कि किसी भी PDF File को किसी भी सॉफ्टवेयर में आप बना के CorelDRAW में Import कर सकते हैं, चाहे आपने इलस्ट्रेटर में बनाई हो, चाहे फ़ोटोशॉप से बनाई हो, या फिर InDesign या पेज मेकर से बनाई हो। पेज मेकर का एडवांस वर्जन ही हमारा InDesign होता है। तो वहाँ से आप कोई भी बुक या कोई भी कैटलॉग वगैरह आप बना के CorelDRAW में Import कर सकते हैं और प्रिंटिंग के लिए तैयार कर सकते हैं। आई होप दोस्तों ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया हो। आगे भी अब मैं रेगुलरली आपके लिए TUTORIALS लेकर आऊँगा और जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि मैं बहुत ही जल्द फ़ोटोशॉप के TUTORIALS भी लेके आने वाला हूँ। So please keep watching KTECK tutorials.